दोस्तों, एक बार की बात है, एक राजा था। उसे शिकार करने का बड़ा शौक था। अब एक दिन की बात है, वह राजा अपने सरदार और कुछ सैनिकों के साथ शिकार के लिए जंगल की ओर निकला। वह काफ़ी दूर तक शिकार की खोज में चले गए। अब ज़्यादा दूर तक चलने के कारण सभी को प्यास लगने लगी। सभी ने जंगल में पानी खोजना शुरू किया। फिर एक सैनिक को रास्ते में एक कुआँ दिखाई दिया। सैनिक ने राजा को यह बताया कि वहाँ पर एक कुआँ है जहाँ से हम अपनी प्यास को शांत कर सकते हैं। अब राजा ने उस सैनिक को आदेश दिया कि वहाँ से उसके लिए पानी लाए। अब सैनिक राजा के आदेश की पालना करते हुए उस कुएँ के पास गया। पर सैनिक ने देखा कि एक नेत्रहीन वृद्ध व्यक्ति रास्ते से जाने वाले लोगों की जल सेवा कर रहा है। सैनिक उस नेत्रहीन व्यक्ति के पास गया और बोला, ए पनिहारे, एक लोटा पानी दे, हमें कहीं आगे जाना है। ये सुनकर उस वृद्ध व्यक्ति ने जवाब दिया, यहाँ से चला जा मूर्ख, मैं ऐसे लोगों को पानी नहीं पिलाता। ये सुनकर सैनिक तुरंत वहाँ से चला गया। ये बात सैनिक ने जाकर राजा के सरदार को बता दी। फिर सरदार उस नेत्रहीन वृद्ध के पास गया और कहा, ए बूढ़े, हमें प्यास लगी है, एक लोटा पानी दे। अब ये सुनकर उस नेत्रहीन व्यक्ति ने फिर पानी पिलाने से मना कर दिया। अब राजा की प्यास तो बढ़ती जा रही थी। राजा ने अपने सरदार से पानी के बारे में पूछा तो सरदार ने राजा से कहा, उस कुएँ पर एक नेत्रहीन व्यक्ति है जो पानी पीने से मना कर रहा है। ये सुनकर राजा अपने सैनिक और सरदार के साथ उस नेत्रहीन वृद्ध के पास जाता है और उस वृद्ध व्यक्ति से कहता है, बाबा जी, हमें बहुत प्यास लगी है, गला सूखा जा रहा है, यदि आप थोड़ा पानी पिला देंगे तो आपकी बड़ी कृपा होगी। ये सुनकर उस नेत्रहीन व्यक्ति ने कहा, आप बैठिए, मैं आपको अभी जल पिलाता हूँ। फिर उस वृद्ध व्यक्ति ने सम्मान पूर्वक राजा को बैठाया और पानी पिलाया। पानी पीने के बाद राजा ने उस वृद्ध व्यक्ति से पूछा, आपको कैसे पता चला कि ये सैनिक है और वो सरदार है और मैं राजा हूँ? तो इसका जवाब उस वृद्ध व्यक्ति ने बहुत ही अच्छे शब्दों में दिया। वृद्ध व्यक्ति ने कहा, इंसान की पहचान करने के लिए आँखों की ज़रूरत नहीं होती, उसकी वाणी ही उसकी असली पहचान होती है। ये सुनकर वहाँ मौजूद सरदार व उस सैनिक को शर्म महसूस हुई। तो दोस्तों, इस कहानी से हमें प्रेरणा मिलती है कि जीवन में वाणी से बढ़कर कुछ नहीं होता। यदि हमारे पास अच्छी वाणी और बोलने का तरीका होगा तो हम अपने जीवन में वो सब हासिल कर सकते हैं जो हम चाहते हैं। तो दोस्तों, इस कहानी में इतना ही। मिलते हैं एक और नई शानदार कहानी में। तब तक के लिए धन्यवाद।